विशे सग्या इस डाउनवर्ड ट्रेन को देखकर उमीद भी कर रहे थे कि जल्द ही देश दूसरी लहर से पूरी तरह भार आ जाएगा। लेकिन कुछ राज्यों में केसिस की बढ़ती हुई संख्या अभी भी चिंताजनक बनी हुई है। साथियों, आज जितने राज्य, छे राज्य आज हमारे साथ हैं, इस चर्चा में सामिल हुए हैं, पिछले हपते के करीब 80% नए केसिस, आप जो इन राज्यों में हैं, उन्ही राज्यों से आये हैं। 84% दुखन मोते भी इन्ही राज्यों में हुई हैं। शुरुवात में विशे सग्य ये मान रहे थे, कि जहां से सेकंड वेव की शुरुवात हुई थी, वहां स्थिती अन्य की तुलना में पहले नियंत्रा में होगी। लेकिन महराष्ट और केरल में केसेस का इजाफा लगातार देखने को मिल रहा है। ये वाकई हम सब के लिए, देश के लिए एक गंभीर चित्ता का विशय है। आप सब इससे परिचित हैं कि ऐसे ही ट्रेंड हमें सेकंड वेव के पहले जनवरी फरवरी में भी देखने को मिले थे। इसलिए आशंका स्वाभाविक रुप से बढ़ जाती हैं कि अगर स्थिती नियंत्रण में नहीं आई तो मुश्किल हो सकती है। बहुत जरूरी है कि जिन राज्यों में केसेस बढ़ रहे हैं उन्हें प्रोयक्टिव मेजर्स लेते हुए तीसरी लहर की किसी भी आशंका को रोकना होगा है। साथियों एक्सपर्स बताते हैं कि लंबे समय तक लगातार केसेस बढ़ने से कोरोना के वाइरस में म्यूटेशन की आशंका बढ़ जाती है। नए नए वेरियंट्स का खत्रा बढ़ जाता है। इसलिए तीसरी लहर को रोकने के लिए कोरोना के खिलाप प्रभावी कदम उठाया जाना नित्तांत आवश्चक है। इस दिशा में स्ट्राटेजी वही है जो आप अपने राज्यों में अपना चुके हैं, पुरे देश ने उसको लागू किया हुआ है, और उसका एक अनुभव भी हमें हैं, जो आपके लिए भी टेस्टेड और प्रूबन मेथड है। टेस्ट, ट्रेक और ट्रीट और अप्टीका टेस्ट, ट्रेक, ट्रीक और ट्रीका इसी वैक्शिन्स की हमारी रणदीती फोकस करते हुई हमें आगे बढ़ना है। माइक्रो कंटेन्मेंट जोन्स पर हमें विशेश ध्यान देना होगा, जिन लिलो में पॉजिटिविटी रेट जादा है, जहां से नंबर अप केसी जादा आ रहे हैं, वहां उतना ही जादा फोकस भी होना चाहिए। अभी जब मैं नौर्थ इसके साथियों से बात कर रहा था, तो एक बात उभर करके आई कि कुछ राज्यों ने लोगडाउन ही नहीं किया, लेकिन माइक्रो कंटेन्मेंट जोन पर बहुत बल दिया, और उसके कारण वो स्थिति को समाल पाए। टेस्टिंग में भी ऐसे जिलों पर विशेश ध्यान देते हुए, पूरे प्रदेश में टेस्टिंग को जादा से जादा बढ़ाया जाना चाहिए। जिन जिलों में, जिन इलाकों में संक्रमन जादा है, वहाँ वैक्सिन भी हमारे लिए एक स्ट्राटेजिक टूल है। वैक्सिन के प्रभावी इस्तिमाल से कोरोना की वजह से उत्पन परिशानियों को कम किया जा सकता है। कई राज्य इस समय हमें जो विंडो मिली है, उसका इस्तमाल अपनी RT-PCR टेस्टिंग केपरिसिटी बढ़ाने में भी कर रहे हैं। ये भी एक सरहानिय और जरूरी कदम है। ज्यादा से ज्यादा RT-PCR टेस्टिंग वाइरस को रोकने में काफी प्रभावी हो सकते हैं। साथियों, देश के सभी राज्यों को नए ICU बेट्स बढ़ाने, टेस्टिंग शमता बढ़ाने और दूसरी सभी जरुनतों के लिए फंड उपलब्द करवाया जा रहा है। प्रकार ने हाली में 23,000 करोड, 23,000 करोड रुपिय से जादा का Emergency COVID Response Package भी जारी किया है। मैं चाहूंगा कि इस बजट का उप्योग, Health Infrastructure को और मजबूत करने के लिए हो। जो भी Infrastructural Gaps राज्यों में हैं, उन्हें तेजी से भरा जाएं। खास्तोर पर ग्रामेण इलाकों, Rural Area उस पर हमें ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत है। इसके साथ ही सभी राज्यों में IT Systems, Control Rooms और Call Centers का Network मजबूत करना भी उतना ही जरूरी है। इससे Resources के Data उसकी जानकारी पारदर्सिक तरीके से नागरिकों को मिल पाती है। इलाज के लिए मरीजों और परीजनों को इधर उधर भागना नहीं पड़ता। साथियों मुझे बताया गया है कि आपके राज्यों में जो 332 PSA प्लांट्स एलोकेट किये गए हैं, उन में से 53 कमिशन हो चुके हैं। मेरा सभी राज्यों से आगरह हैं कि इन PSA oxygen प्लांट्स को जल्द से जल्द पुरा करें। किसी एक senior officer को specially यही काम में लगाई हैं। और 15-20 दिन का mission board में इस काम को आप पुरा करवाई है। साथियों, एक और चिंता बच्चों को लेकर भी हैं। बच्चों को कोरोना संक्रमन से बचाने के लिए हमें अपनी तरब से पूरी तैयारी करनी होगी। साथियों हम देख रहे हैं कि पिछले दो हपतों में यूरोप के कई देशों में एकदम तेजी से cases भट रहे हैं। अगर हम पस्टिम में देखें चाए यूरोप के देश हों चाए अमेरिका इधर हम पूरब में देखें तो बंगला देश, म्यानमार, इंडोनेशिया, थाइलेंड बहुत तेजी से cases भट रहे हैं। और कल्पना भार का नेक प्रकारजे कहीं पर चार गुना, कहीं आंट गुना, कहीं दस गुना बडोतरी आई हैं। ये पूरी दुनिया के लिए और हमारे लिए भी एक चेतावनी भी हैं, एक बहुत बड़ा एलर्ट है। हमें लोगों को बार बार ये याद दिलाना है कि कोरोना हमारे बिज से गया नहीं है। हमारे यहाँ जादातर जगों में अनलोक के बाद की जो तस्वीरें आ रही हैं, वो इस चिंता को और ज़्यादा बढ़ाती है। इसका जिक्र मैंने अभी नौर्थ इसके सब साथियों से बात कर रहा था, उस दिन भी किया था। मैं आज फिर से जोर देकर को इस बात को दोराना चाहता हूं। आज जो राज्य हमारे साथ जुड़े हैं। इनमें तो कई बड़े मेट्रोपलिटन शहर है। बहुत सघन आबादी वाले हैं। हमें इसे भी ध्यान में रखना होगा। सार्वजनिक स्थलों पर बीड लगने से रोकने के लिए हमें सजग, सतर्क और सक्त होना पड़ेगा। सरकार के साथ साथ अन्य राजनेतिक दलों, सामाजिक संग्टनों और एंजियोस को, सिविल सुसाइटी को साथ लेकर हमें लगातार लोगों को जागरूत करते रहना है। मुझे विश्वास है कि आप सब के व्यापक अनुभव इस दिशा में काफी काम आएंगे। आप सबने इस महत्वपूर्ण बैठक के लिए समय निकाला। इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और जैसे आप सबी आदने मुख्यमंत्रीजे ने उलेक किया। मैं हर पल अवेलेबल हूँ, हमारा संपर्ग बना रहता है। आगे भी मैं हमेशा अवेलेबल रहूँगा ताकि हम सब मिलकर के इस संकट से मानवजात को बचाने के इस अभियान में अपने अपने राज्यों को भी हम बचा सके। मेरी आप सबको बहुत छुब कामना हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।